Hello viewers, VDV education point में आपका स्वागत है।
एजुकेशनल टेक्नोलॉजी के अंदर आज हम करेंगे use of ICT in evaluation, administration and research. चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो ICT होती है यानी कि इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन जो टेक्नोलॉजी होती है वो क्या होती है। देखिए, ये एक एक्सटेंशनल टर्म होती है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, यानी कि जो ICT है वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से ही मिलकर के बनी है। तो इसका जो रोल होता है वो ये होता है कि ये स्टूडेंट को या फिर कोई भी लर्नर होता है, कोई भी रिसर्चर होता है, कोई भी इवेलुएटर होता है, कोई टीचर होता है, सबकी हेल्प करती है कम्युनिकेट करने के अंदर और इंफॉर्मेशन को इंटीग्रेट करने के अंदर। ICT जो होती है इसके अंदर क्या किया जाता है, देखिए ICT एक इंटीग्रेशन होती है किसका, टेलीकम्युनिकेशन का। टेलीकम्युनिकेशन के अंदर क्या चीज़ आती है, जैसे जैसे टेलीफोन लाइन है, जैसे हम टेलीफोन पे बातें करते थे, अभी तो मोबाइल फ़ोन आ गए हैं, इनकी जगह वायरलेस सिग्नल जो होते हैं, वायरलेस सिग्नल किससे मिलते हैं, तो वायरलेस सिग्नल तो मोबाइल फ़ोन के थ्रू ही मिलते हैं, और कंप्यूटर का। इन चीज़ों का जब यूज होता है, यानी कि टेलीफोन लाइन है, वायरलेस सिग्नल है और कंप्यूटर, साथ ही साथ इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर होते हैं या मिडलवेयर होते हैं, स्टोरेज डिवाइसेस होते हैं या फिर डाटा को रिट्रीवल करने के आउटपुट डिवाइसेस होते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें ICT के अंदर आती है। ICT एक ज़्यादा मेजर रोल प्ले करती है कि आप ये कह सकते हैं कि एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को इन्हेंस करने के लिए। इनकी देखिए, जैसे हम ट्रेडिशनल वे से टीचिंग करते हैं तो उसकी बजाय अगर हम ICT को यूज़ करते हुए टीचिंग करते हैं तो ये क्या करती है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को इम्प्रूव करती है। और ये ICT जो होती है Administration की और management की जो है हेल्प करती है। और ये आप ये कह सकते हैं कि Administration और जो management भी है ये ICT की ही एप्लीकेशन है। और आजकल ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है ICT स्कूल्स के अंदर, क्योंकि ये जो है Administration की फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, साथ ही साथ ये डाटा को स्टोर करती है। ठीक है, ये जो नॉलेज management और जो डिसीजन मेकिंग होता है उन एक्टिविटीज़ को भी ये स्टोर करती है। ICT एक ऐसा टूल होता है जो रिसर्चर्स के द्वारा भी यूज़ किया जाता है। इसके अंदर रिसर्चर जो है अपनी नॉलेज को इंक्रीज करते हैं या फिर नॉलेज गैदरिंग प्रोसेस के अंदर जो है ICT टूल्स का यूज़ करते हैं। देखिए, जैसे आप कोई भी Research कार्य करते हैं, आप मान लिया किसी चीज़ के ऊपर स्टडी करते हैं तो आपको कोई इन्फॉर्मेशन किताबों में नहीं मिलती, तो आप क्या करते हैं, कंप्यूटर के ऊपर उस चीज़ को सर्च करते हैं। साथ ही साथ जो स्टूडेंट होते हैं, चाहे वो सिक्स्थ क्लास का है, चाहे वो टेंथ का है, चाहे वो ट्वेल्थ का है, जो ग्रेजुएशन का है, पीजी का है या फिर वो पीएचडी का है, सभी स्टूडेंट की ये हेल्प करती है इन्फॉर्मेशन को रिट्राइव करने के लिए या इन्फॉर्मेशन को सर्च करने के लिए। तो ICT क्या है, एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल है हमारी लाइफ के अंदर, हम इसके थ्रू अपने इन्फॉर्मेशन को सर्च कर सकते हैं। ICT एक इंडिविजुअल लॉजिक बेस्ड असेसमेंट है जिसके अंदर काफ़ी सारी टाइप की एप्लीकेशंस होती हैं और जो आपकी इफेक्टिवनेस को इंक्रीज करती हैं और आपका जो वर्क होता है उसकी इफिशियंसी को भी ये इम्प्रूव करती है।
यूज़ क्या है ICT का Research के अंदर? देखिए, जैसे आप कोई हिस्टोरिकल इंक्वायरी करते हैं, आप कोई हिस्टोरिकल Research करते हैं, आपको उसके लिए क्या है, डाटा चाहिए, तो उस डाटा की जो टेस्टिंग होती है या उस डाटा की जो जनरेशन होती है वो कहाँ पे मिलेगी आपको? ये आपको सारी की सारी ICT प्रोवाइड करेगी, आपको इंटरनेट के ऊपर मिलेगी। इंटरनेट आप किसकी सहायता से चलाओगे? कंप्यूटर की और नेट की सहायता से आप ये चला सकते हो। यानी कि हिस्टोरिकल हाइपोथेसिस है, प्रॉब्लम है, पहले किसी ने स्टडी कर रखी है, पहले किसी ने क्या प्रॉब्लम ली है, उसकी हाइपोथेसिस क्या थी, ये सारी की सारी चीज़ें आपको ICT प्रोवाइड करती है। तो इसलिए अगर आपको हिस्टोरिकल फैक्ट को लर्न करना है या हिस्टोरिकल फैक्ट को फाइंड आउट करना है तो आपकी ICT इसके अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। साथ ही साथ ICT के अंदर जो मल्टीमीडिया होता है, यानी कि मल्टी सोर्स जो नेचर होती है किसी भी हिस्ट्री की, ये काफ़ी टाइप की इन्फॉर्मेशन होती है हिस्ट्री के अंदर भी। मल्टीपल सोर्सेज से आप उनको कलेक्ट करते हैं। और मल्टीमीडिया का इसके अंदर क्या योगदान है, मल्टीमीडिया क्या आपको, आप इसमें क्या कर सकते हैं कि आपको जो हिस्टोरिकल जो डाटा मिलता है वो एविडेंस के साथ मिलता है, यानी कि उनका जो काम है, उनका काम का ईयर है, और उनके साथ साथ उनकी जो फोटो होती है वो भी आपको मिल जाती है। ICT जो है पीपल्स के अंदर जो कोलेब्रेशन होता है उसको भी इम्प्रूव करती है। यानी कि जब आप ICT का यूज़ करते हैं तो ये ICT जो होती है हिस्टोरिकल थिंकिंग के जो डेवलपमेंट है उसके अंदर ज़्यादा कंट्रीब्यूट करती है। ICT के अंदर आप कुछ भी जो है लिख सकते हैं और आप दूसरों का जो लिखा हुआ होता है उसको आप ले भी सकते हैं, और इसके अंदर ये पीपल्स को अलाउ करती है वो कंसंट्रेट कर सकते हैं स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर या किसी भी डिस्कशन के ऊपर। यानी कि जैसे किसी ने पहले कोई डिस्कशन कर रखा है तो वहाँ पे भी वो जो स्टूडेंट होते हैं या जो भी उसके पीपल्स होते हैं, जो लर्नर होते हैं, वो क्या कर सकते हैं, डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपना जो नॉलेज होती है उसको इंक्रीज कर सकते हैं, साथ ही अपने नॉलेज को रिफ्लेक्ट कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं और अंडरस्टैंड कर पाते हैं। इसके अंदर डाटाबेस होता है, डाटाबेस के अंदर लार्ज वॉल्यूम ऑफ डाटा होता है, जो लर्नर होते हैं वो उनकी हेल्प करता है उनको पैटर्न देने में, फ्रेम देने में, हाइपोथेसिस बनाने में, क्वेश्चन पुट करने में, और जो थ्योरी पहले से बनाई गई है उन चीज़ों के अंदर ये हेल्प करता है। यानी कि जो ICT होती है इसका एक वाइडर कॉन्टेस्ट होता है और जहाँ पे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, काफ़ी सारे इवेंट वहाँ पे अवेलेबल होते हैं। जो कंप्यूटर मेडिएटेड कम्युनिकेशन है यानी कि सीएमसी जिसको कहते हैं, सीएमसी का भी यूज होता है ऑनलाइन डिस्कशन ग्रुप के अंदर कि देखिए बहुत सारे ऑनलाइन डिस्कशन ग्रुप है जहाँ पे आप अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस कर सकते हैं। ये स्टूडेंट को अनेबल करती है कि वो अपने कम्युनिकेशन को जो है डेवलप कर सकते हैं, इस हिस्टोरिकल जो आर्ग्यूमेंट होते हैं उनके ऊपर अपने कम्युनिकेशन को डेवलप कर सकते हैं, अपनी थिंकिंग को डेवलप कर सकते हैं, अपनी अंडरस्टैंडिंग को इंक्रीज कर सकते हैं। साथ ही साथ जो अपने नॉलेज जो उनकी होती है, जो स्किल उनके होते हैं उनको ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे राइटिंग की फॉर्म में, यानी कि वो जो इन्फॉर्मेशन होती है उनको राइट भी कर सकते हैं।
इसके बाद हाइपर टेक्स्ट का भी यूज़ करते हैं। हाइपर टेक्स्ट का तो देखिए हम जैसे कोई काम करते हैं, हमने कोई काम किया, वही काम हमारा फ्रेंड करना चाहता तो हम उसको हाइपर लिंक भेज सकते हैं, कि उसको लिंक भेज देंगे और वो जो है उस डाटा को जो भी हमने लिंक सेंड किया उसको ओपन करके देख सकता है। क्योंकि उस सोर्सेज को, जो डॉक्यूमेंट का जो सोर्स होता है वही क्या होता है, इसकी हाइपर लिंक होती है। ये स्टूडेंट के स्किल्स को अंडरस्टैंड करने में, इंटरप्रेट करने में और एक स्टूडेंट से दूसरे स्टूडेंट के से कनेक्ट करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है किसी भी हिस्टोरिकल इश्यू के ऊपर। कंप्यूटर सिमुलेशन के अंदर जो ICT होती है वो हेल्प करती है, ये इसको ज़्यादा डायनेमिक बनाती है और स्टूडेंट जो है ज़्यादा अपनी अंडरस्टैंडिंग को इंक्रीज यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो डिजिटल वीडियो भी वहाँ पे स्टूडेंट को प्रोवाइड की जाती है। डिजिटल वीडियो के अंदर क्या होता है, वो ओरल हिस्ट्री वहाँ पे होती है, स्टूडेंट ओरल हिस्ट्री को गैदर कर सकते हैं अपना Research वर्क करने के लिए। साथ ही साथ वो इंटरव्यू भी कंडक्ट कर सकते हैं, कोई भी ओरल हिस्ट्री होती है उसके ऊपर इंटरव्यू होते हैं उनको भी देख सकते हैं, या वो खुद भी अपने इंटरव्यू कंडक्ट कर सकते हैं। और ये स्टूडेंट को जो सी आई होती है स्टूडेंट को अलाउ करती है कि वे रिक्वायर्ड स्किल को रिटेन करे इफेक्टिवली, ठीक है। Administration के अंदर इसका क्या रोल होता है? Administration के अंदर जितने भी काम होते हैं उनके अंदर ICT हेल्प करती है और ICT पॉलिसी मेकिंग के अंदर हेल्प करती है। स्टेक होल्डर की जो मल्टी स्टेक होल्डर्स होते हैं उनको अनेबल करती है कि वो सजेशन दे सकते हैं, आइडिया दे सकते हैं प्रोफेशनल को, एकेडमिशियंस को, प्राइवेट सेक्टर को, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन जो होते हैं, मीडिया होता है, कम्युनिटी होती है और जो इंडिविजुअल होते हैं पॉलिसी मेकिंग से रिलेटेड, उन सबको ये क्या करती है, काफ़ी सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करती है। वो अपने आइडियाज़ को शेयर कर सकते हैं और अपने सजेशंस को भी लागू कर सकते हैं। साथ ही साथ जो पब्लिक गुड और जो सर्विस सेक्टर होता है उसके अंदर भी ICT काफ़ी हेल्प करती है। ये इसको आप ये कह सकते हैं कि इंफॉर्मेशन डिलीवरी सिस्टम भी है ये एक तरह का, और ये कॉस्ट इफेक्टिव भी है और कस्टमर ओरिएंटेड भी है। इसके इससे हर तरह के व्यक्ति जो अपना बेनिफिट ले सकते हैं। ICT जो है ट्रेडिशनल Administration में electronic administration, email, file tracking, decision making, इन सब के अंदर यूज़ की जाती है। अब देखते हैं ICT का जो है Evaluation के अंदर क्या यूज़ है। देखिए, जब स्टूडेंट के एग्ज़ाम लिए जाते हैं या किसी भी जॉब के लिए कोई एग्ज़ाम लिया जाता है तो ICT जो है उन एग्ज़ाम को जो मल्टीपल चॉइस बेस्ड क्वेश्चन होते हैं उनको चेक करती है, उन आंसर शीट्स को, और अपने उनका जो रिकॉर्ड होता है, उनका जो रिजल्ट होता है उसको स्टोर कर लेती है और रिकॉर्ड कर लेती है। और स्टूडेंट अपना जो रिजल्ट होता है वो भी ICT के थ्रू देख सकते हैं। जैसे कोई टेंथ का एग्जाम देता है, ट्वेल्थ का देता है, या कोई भी एग्जाम देता है, कोई भी यूनिवर्सिटी कोई एग्जाम कंडक्ट करती है तो स्टूडेंट अपना रिजल्ट वहाँ पे चेक कर सकते हैं। ICT जो है एक कॉन्टिन्यूस कॉम्प्रिहेंसिव Evaluation के अंदर यूज़ की जाती है। इसके अंदर क्या होता है कि जो डेटाबेस होता है वो डिज़ाइन होता है पहले से, और स्टूडेंट की जो इन्फॉर्मेशन होती है या उसकी परफॉर्मेंस का जो रिकॉर्ड होता है, देखिए जैसे मंथली टेस्ट होते हैं, यूनिट टेस्ट होते हैं, फिर उसके बाद सिक्स मंथ के टेस्ट होते हैं, उसके बाद ईयरली होते हैं, सेशनल बोलते हैं उनको। तो इस तरह के जो टेस्ट लिए जाते हैं उनकी जो कॉन्टिन्यूस कॉम्प्रिहेंसिव जो Evaluation होती है स्टूडेंट की, उसका रिकॉर्ड भी ICT रखती है। ये स्टूडेंट की डेवलपमेंट के अंदर और ग्रोथ के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है।
ICT evaluation और एग्जामिनेशन के अंदर यूज की जाती है। जैसे हम इसके ऊपर सर्वे कर सकते हैं, कोई भी एग्जाम हम लेते हैं, कोई भी Evaluation करते हैं तो सर्वे की फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, Research की फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, एनालिसिस की फैसिलिटी जो है प्रोवाइड करती है और स्टूडेंट की जो परफॉर्मेंस होती है उसको रखती है। अभी आप इसको अभी बता था कि कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस सिस्टम भी है एक एग्जामिनेशन का, और इसके अंदर जो क्वालिटी होती है टेस्ट की वो भी इसके अंदर स्टोर रहती है। ICT एग्जामिनेशन सिस्टम के अंदर देखिए, जैसे स्टूडेंट को इनरोल करती है, जैसे हम कोई फॉर्म फिल करते हैं ऑनलाइन तो ये क्या है, एग्जामिनेशन सिस्टम के अंदर ही इसका जो है हम यूज लिख सकते हैं कि इनरोल करती है स्टूडेंट को, उनको एडमिट कार्ड इश्यू करती है और उनके जो रिजल्ट होते हैं स्टूडेंट का कोई भी जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको रखती है, रिजल्ट को डिक्लेयर भी करती है। ICT क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड करती है स्टूडेंट को, इसके अंदर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन होती है जो रिपर्पज के लिए यूज की जाती है। स्टूडेंट उनके ऊपर टेस्ट और अपना एग्जामिनेशन जो है दे सकते हैं या अपने जो प्रैक्टिस है वो ये कर सकते हैं। इनके स्टूडेंट को एक सपोर्ट मटेरियल प्रोवाइड करती है, ठीक है, ये स्टूडेंट के लिए जो प्रिपेयर किया जाता है। साथ ही साथ ये जो स्टूडेंट की परफॉर्मेंस होती है उसको क्या करती है, इंटीग्रेट करती है। लेकिन इसके अंदर एक management इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है एम आई एस, जो क्या करता है, ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है एनालिसिस, Research, फीडबैक की। के अंदर सिस्टम लेवल प्लानिंग होती है, पार्टिसिपेशन होता है टीचर्स का, एजुकेटर्स का और एजुकेशनल प्लानर का, यानी कि ये सबको एक प्लेटफॉर्म के ऊपर लाके इकट्ठा कर देती है और जो स्टूडेंट की प्रोग्रेस के अंदर हेल्प करते हैं। Thanks for watching friends. Video अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और अगर आप VDV Education Point पे नए हैं तो VDV Education Point को सब्सक्राइब करना न भूलें।